हर साल भाद्रपद माह के कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि के दिन जन्माष्टमी का पर्व मनाया जाता है। वैदिक पंचांग के अनुसार इस साल जन्माष्टमी 26 अगस्त 2024 को मनाई जाएगी। यह एक ऐसा पर्व है जिसकी रौनक देश भर के हर कोने में अलग अलग रूप में देखने को मिलती है। जन्माष्टमी के दिन लोग दिन भर व्रत रखते हैं और रात्रि में 12 बजे कान्हा जी के जन्म के बाद अपना व्रत खोलते हैं। इस दिन भगवान श्री कृष्ण के बाल स्वरूप लड्डू गोपाल का पूजन किया जाता है। लेकिन ब्रज क्षेत्र में गोकुल में कृष्ण जन्माष्टमी से पहले यानी कान्हा जी के जन्म से एक दिन पहले उनकी छठी पूजी जाती है। आमतौर पर छठी बच्चे के जन्म के बाद पूजी जाती है। ऐसे में आइए जानते हैं कि आखिर गोकुल में कान्हा जी के जन्म से पहले उनकी छठी क्यों पूजी जाती है। गोकुल में जन्माष्टमी से पहले होती है कान्हा जी की छठी। पौराणिक कथाओं के अनुसार जब कृष्ण जी का जन्म हुआ तो वासुदेव जी उन्हें भारी बारिश के बीच टोकरी में रखकर गोकुल में नंद जी के यहाँ छोड़कर आए थे, जिसके बाद कंस ने राक्षसी पूतना को आदेश दिया था कि वो मथुरा व गोकुल के आसपास रहने वाले उन सभी बच्चों को मार डाले, जिनका जन्म बीते छह दिनों में हुआ है। कंस के आदेशानुसार पूतना ने ऐसा ही किया। जब माता यशोदा को ये बात पता चली तो वो काफ़ी डर गई और कृष्ण जी को पूतना से बचाने के बारे में सोचने लगी। इस बीच उन्हें ये भी याद नहीं रहा कि कान्हा जी छठी भी पूजनी है। लेकिन लाख कोशिशों के बाद पूतना कृष्ण जी को उठाकर ले जाने में सफल हो गई। लेकिन जब उसने कृष्ण जी को अपना स्तनपान कराया तो उन्होंने उसे इतनी जोर से काटा कि पूतना की मृत्यु हो गई। पूतना को मारने के बाद भगवान श्री कृष्ण ने अपने बाल रूप में कई लीलाएं दिखाई और राक्षसों का संहार किया। जब वो एक वर्ष के हुए तो मां यशोदा ने गोकुलवासियों को उनके जन्मदिन का न्योता दिया, लेकिन गोकुल की सभी बुजुर्ग महिलाओं ने माता यशोदा से कहा कि अभी तक कान्हा की छठी नहीं पूजी गई तो ऐसे में जन्मदिन कैसे मनाया जा सकता है। इसके बाद बुजुर्गों और ब्राह्मणों ने सलाह दी कि कान्हा के जन्मदिन से एक दिन पहले उनकी छठी पूजा जाए तभी जन्मदिन मनाया जा सकता है। फिर कृष्ण जी के जन्मदिन से एक दिन पहले छठी पूजी गई और फिर उनका जन्मदिन मनाया गया। गोकुल में ये परंपरा आज भी निभाई जाती है।